नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं अलग-अलग देशों के addressing सिस्टम के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए। हम लोग अलग-अलग देशों के सिस्टम के बारे में बात करने हैं, जिसकी पहचान कैसे हम लोग करते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल्स हम उसके बताएंगे कि कैसे इसकी पहचान हम लोग करते हैं, कैसे हम लोग इसको यूज करते हैं, कैसे हमें पता चलेगा कि ये पाकिस्तान की वेबसाइट है कि यूपी, इंडिया की वेबसाइट है, कनाडा की है कि अमेरिका की है। तो सारी डिटेल्स हम लोग जानेंगे, ठीक है। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। देखिए, हम लोग बात करने वाले हैं कंट्री कोड addressing सिस्टम की। किसकी बात करने वाले हैं? कंट्री कोड addressing सिस्टम की बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम अपने भारत देश की बात कर लेते हैं कि अगर हमारे इंडिया की वेबसाइट है तो क्या लिखा रहेगा। आप लोग कहते हैं ना डॉट इन लिखा हुआ है, तो सीधी सी बात है जो हमारा डॉट इन है वो एक्सटेंशन नेम किसका है? वो इंडिया का है। सीधी सी बात आप जान लीजिए आप लोग, अगर कहीं पे भी डॉट इन लिखा रहता है तो आप समझ लीजिए कि वो किसका है, डॉट इन जो है हमारा वो इंडिया का है। अब मैं बताता हूं कि अगर मान लीजिए पाकिस्तान की बात हम कर लें तो पीके, पीके मूवी की बात नहीं कर रहा हूं, ध्यान रखिएगा, मैं पीके मूवी की बात नहीं कर रहा हूं, आमिर खान की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पीके मतलब यहां पाकिस्तान की बात कर रहा हूं। किसकी बात कर रहा हूं? यानी किसी वेबसाइट में डॉट पीके अगर लगा हो तो आप समझ लीजिए कि वो किसकी वेबसाइट है भाई, वो पाकिस्तान की वेबसाइट है। फिर उसी तरीके से अगर किसी में यूके लगा हो, क्या यूके लगा हो, तो यूके तो आप लोग जानते हो क्योंकि क्रिकेट के आप लोग शौकीन हो, तो यहां पे क्या होगा, यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड किंगडम। तो ये हमारा यूके जो हमारा बताता है वो यूनाइटेड किंगडम को बताता है। अगर हम बात कर ले डॉट जेपी की, किसकी बात कर लें, डॉट जेपी की, तो जेपी मतलब क्या हुआ, जापान, यानी कि मतलब वो हमारा जो हुआ वो दूसरे देश यानी जापान की वेबसाइट हम लोग यूज कर रहे हैं। अब इसी तरीके से अगर हम बात कर लें डॉट सी ए की, तो सी ए मतलब क्या होता है, कनाडा। मतलब ये वेबसाइट जो है हमारी वो कहाँ की है, कनाडा की है। उसी तरीके से हम लोग एक आध एग्जांपल और देख लेते हैं, बाकी हम लोग पहचानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। अगर हम यूएस की बात कर लें तो यूएस डॉट यूएस अगर कहीं पे भी लगा हुआ है तो आप समझ लो कि वो यूनाइटेड स्टेट की वो वेबसाइट है, आप लोग इतना जान लो। तो ये हमारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसको मैंने आप लोगों को बता दिया। बाकी इस एग्जाम्पल्स की मैं आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा, डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक दिए हुए हैं। कंप्लीट हम लोग कंट्री एड्रेसिंग के बारे में सिस्टम पढ़ेंगे, जितने भी देश हैं हमारे उनकी पूरी चर्चा करेंगे। बाकी इस, और भी सारी वीडियोस हमारी पड़ी हुई हैं वेब एड्रेसिंग की, यूआरएल की, जिसको आप लोग जान सकते हो। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। आप लोग अगर कोई सुझाव देना चाहते हो तो आप एक बार कमेंट जरूर करें, हम कमेंट का रिप्लाई जरूर देंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।